10 मिनट 50 Khabrien.
केजरीवाल के बयान पर परिवार की प्रतिक्रिया, माफी से नहीं लौटेगा गजेंद्र, मामले की होनी चाहिए जांच।
परिवार का या ये कह सकते हैं कि जो कुछ किसानों को उनके जो आंसू है उन पर राहत देने वाली यदि अगर कोई दो शब्द भी बोलता है तो उससे एक इंसान को ये लगता है कि कभी कभार लोगों को संवैधानिक पदों और राजनीतिक जो विचारधारा है उसको छोड़ने के बाद एक इंसानियत की तरह भी जो बात है उसको करनी चाहिए।
वहाँ पर उनका पास प्रशासन था और वहाँ एक बच्चे की वो सुरक्षा नहीं कर पाए, तो ये इतना बाहर ये पूरा ले रखा है जिम्मेदारी उन्हें दिल्ली की, वो दिल्ली को कैसे संभालते होंगे।
बेटे की मौत से सदमे में है गजेंद्र की मां, कहा कौन लौटाएगा बेटा। जांच को लेकर दिल्ली पुलिस और राज्य सरकार आमने सामने, कहा किसी से शेयर नहीं की जाएगी जानकारी। कांग्रेस ने किसान खुदकुशी मामले को लेकर केजरीवाल पर किया तंज। शीला दीक्षित ने कहा मुख्यमंत्री की तरह निभाएं जिम्मेदारी।
केजरीवाल जी को अब मुख्यमंत्री का रोल अदा करना चाहिए, एक ऑपोजिशन का या एक केवल धरने देने वाला रोल खत्म कर देना चाहिए।
बीजेपी ने पूरी घटना को बताया आम आदमी पार्टी का नाटक। दिल्ली प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष सतीश उपाध्याय ने केजरीवाल को बताया सूत्रधार।
मेरा कहना है कि सारे ड्रामे को, जनता की भावनाओं को, सारे विपक्षी दलों को वो ड्रामा करार दे रहे हैं। आज भी उनकी शब्दों में अहंकार दिखाई दे रहा है और जिस ड्रामे की बात कर रहे हैं वो ड्रामे का सूत्रधार है कौन?
मैं श्री केजरीवाल की माफी को काफी मान करके अब इस घटनाक्रम को समाप्त करने के पक्ष में हूं। लोकतंत्र में अपना वक्तव्य वापस लेना और माफी मांगने के बाद ये सब समाप्त हो जाता।
दिल्ली में पंचायती राज सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भाषण, जन भागीदारी पर ध्यान दे सरपंच।
गांव के लिए कुछ कर गुजरना है और इसलिए कभी न कभी पंचायत लेवल पर सोचना चाहिए।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा सरपंच अपने गांव में ला सकते हैं बड़े बदलाव, बजट नहीं है कोई बड़ी समस्या।
हम भी आदत डालें कि भाई हम 5 साल में हमारे गांव में ये करके जाएंगे। अगर ये हम करते हैं तो आप देखिए कि बदलाव आना शुरू होगा।
पंचायत के प्रधान को समझनी होगी अपनी जिम्मेदारी। शिक्षा, मनरेगा, पानी के संकट से निपटना होगा आसान। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने की केदारनाथ धाम की यात्रा पूरी। आज सुबह पहुंचे थे केदारनाथ। विधि विधान से राहुल गांधी ने की पूजा। 6 महीने बाद आज पहली बार खुले हैं कपाट।
2013 में यहाँ आया था और मैंने अपनी आंखों से देखा था यहाँ क्या हुआ था। तो मुझे लगा कि अगर मैं केदारनाथ जाऊंगा, हेलीकॉप्टर से जाऊंगा, तो उनकी इज्जत नहीं होगी। तो मैंने सोचा कि जिस प्रकार से वो आए थे उस प्रकार से मैं भी आऊं। तो पहला।
लिंचौली से 5 किलोमीटर पैदल चलकर आए थे राहुल। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हरीश रावत और कांग्रेस के कई बड़े नेता भी थे साथ।
दर्शन हुए केदारनाथ जी के। राहुल जी भी, सारे श्रद्धालु भी आनंदित थे। लगभग 5000 लोग इस समय तक केदारनाथ में पहुंच चुके हैं और सबसे मेरे लिए संतोषजनक बात यह है, यात्रियों ने रास्ते में, मार्ग में जो व्यवस्थाएं की गई हैं उनकी बड़ी तारीफ की।
केदारनाथ के दर्शन कराने वाले श्रद्धालुओं में कैलाश खेर भी शामिल। शिव वंदना से भक्तिमय हुई घटना।
अजी राम भजो जी, राम भजो जी, राम भजो जी, राम भजो जी, शिव का वंदन किया करो, अजी शिव का वंदन किया करो जी। अगर बम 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 लहरी, अगर बम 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 लहरी, अजी राम भजो जी।
अमरनाथ गुफा में भी बाबा बर्फानी के दर्शन देने के लिए वहां पर हैं तैयार। Aaj Tak की पहली तस्वीरें। इस साल 2 जुलाई से शुरू होगी अमरनाथ यात्रा, 29 अगस्त तक होंगे दर्शन। इस साल 10 लाख लोगों के अमरनाथ यात्रा पर जाने की है उम्मीद। शुरू हो चुका है रजिस्ट्रेशन। तूफान से हुई तबाही का जायजा लेने बिहार पहुंचे गृहमंत्री राजनाथ सिंह। काल वैशाखी की वजह से मौत का आंकड़ा 60 के पार। पूर्णिया में सबसे ज्यादा तबाही, 33 की मौत। मधेपुरा में तूफान ने ली 7 लोगों की जान। कटिहार में 2 लोगों ने तोड़ा दम। दरभंगा में भी तूफान ने जमकर मचाई तबाही, 2 की मौत। मधुबनी में 5 की गई जान। सहरसा और किशनगंज में भी कुदरत ने ढाया कहर, तेज हवाओं से गिरे पेड़ और बिजली के खंभे। कटिहार में बारिश और तूफान से तबाही, उजड़ गए गरीबों के आशियाने, बिजली सेवा ठप।
दिल्ली के चांदनी चौक से आम आदमी पार्टी के विधायक अलका लांबा ने दर्ज कराई छेड़खानी की शिकायत, सड़क पर बदसलूकी। मौके पर अलका लांबा ने आरोपी को मारा थप्पड़, समर्थकों ने आरोपी को किया पुलिस के हवाले।
वो मेरे जब नज़दीक आ रहा था तो मुझे लग रहा था कि वो मेरे साइड से गुजर जाएगा, पर वो बिल्कुल मेरे सामने आने का उसने प्रयास किया और मैं अलर्ट हुई और तुरंत मैंने उसका कॉलर पकड़ के उसे एक तमाचा रसीद किया। उसके बाद वो अपने आप को छुड़ा के भागा।
मुंबई में महिला के साथ जबरदस्ती करने वाले 2-3 पुलिस वाले गिरफ्तार, क्राइम ब्रांच को सौंपा गया मामला। मुंबई पुलिस कमिश्नर राकेश मारिया ने दफ्तर में बुलाकर सुनी पीड़ित से आप बीती, सीसीटीवी में ढूंढे जा रहे हैं सबूत। दिल्ली एयरपोर्ट पर 300 यात्रियों ने किया हंगामा, शिकागो की फ्लाइट रद्द किए जाने से नाराजगी। दिल्ली से सटे गाजियाबाद में छेड़छाड़ की पीड़ित एक लड़की ने खुद को आग के हवाले किया, 99% जली हालत में दिल्ली के जीटीबी अस्पताल में भर्ती। 27 मार्च को पीड़ित लड़की को किया गया था अगवा, बेहोशी हालत में मिली थी पीड़ित लड़की के बयान पर एक सीबीआई में सब इंस्पेक्टर के बेटे की हुई थी गिरफ्तारी।
लोगों ने मुझे मारा और कहाँ कुछ याद नहीं है मुझे।
उसके बाद कहाँ पे फेंका?
याद नहीं, मैं तो पता चला कि मैं लाल कुएं पे हूँ जब मेरे को होश आया।
आरोपी के घर वालों पर लगातार केस वापस लेने के लिए दबाव डालने का आरोप, हफ्ते भर पहले पीड़िता और उसके पिता को बुलाकर टॉर्चर करने का लगाया आरोप। यूपी के रामपुर में डीजे पर डांस को लेकर सीआरपीएफ के हवलदार के बेटे विक्रम सिंह बिष्ट की गोली मारकर हत्या। सीआरपीएफ के जवान राजीव कुमार पर कत्ल का आरोप, उसके 6 साथी भी घेरे में। हत्या के 4 आरोपी गिरफ्तार। 21 साल का विक्रम सिंह बिष्ट राष्ट्रीय स्तर का हॉकी खिलाड़ी था। दिल्ली के नजफगढ़ इलाके में बदमाशों का आतंक, फोन पर मांगी जा रही है रंगदारी, मना करने पर ऑफिस में बरसाई गोलियां। दिल्ली के राजौरी गार्डन में आप एमएलए कमांडो सुरेंद्र ने रोड रेज में एक टेम्पो ड्राइवर की बचाई जान, ऐन वक्त पर दखल देकर पिटाई कर रहे बाइक सवारों को दबोचा। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में तीर्थंकर महावीर विश्वविद्यालय में दीक्षांत समारोह का कार्यक्रम, आप नेता कुमार विश्वास ने सुनाई कविताएं।